नमस्कार साथियों, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज बात करने वाले हैं ज्वार की। ज्वार के क्या फ़ायदे होते हैं? ज्वार या इसी को इंग्लिश में Sorgham बोलते हैं। अपने देश के अलग अलग हिस्सों में कई बार नाम चेंज भी रहता है इस ज्वार का। तो कुछ जगह इसको चोलम बोलते हैं, कुछ जगह चोला बोलते हैं। ज्वार, जुआरी, इस नामों से ये पॉपुलर है। तो एक तरीके का ये मोटा दाना है, मिलेट बोलते हैं। अब इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं, इस ज्वार के अंदर क्या इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है और किन व्यक्तियों को लेना चाहिए, क्या फ़ायदा होता है, ये सारा इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ज्वार की बात करें तो इंडिया में ये आसानी से हो जाता है, समर के सीज़न में होती है और इसको पानी कम चाहिए, इसलिए इंडिया जैसे देश के लिए एक अच्छा खाना हो सकता है या होता है, और साथ में न्यूट्रिशनली तो ये अच्छा होता ही होता है। अब इसके जो प्रमुख राज्य है जहाँ पे होता है उसमें से कर्नाटका है, महाराष्ट्र है, इसके अलावा राजस्थान है, यूपी, इन जगहों पे होता है। और इसमें पेस्टिसाइड वगैरह ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से ये ख़राब भी नहीं होता। फ़ायदे की बात करें कि इसके अंदर क्या होता है, कौन सी ऐसी न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है जिससे इसको बोला जाता है कि काफ़ी अच्छा खाना आता है, सुपर फूड आजकल बोला जाता है। इसके अगर हंड्रेड ग्राम की देखा जाए तो सबसे बड़ा हिस्सा होता है कार्ब का, कार्बोहाइड्रेट का, जो कि एनर्जी का सोर्स होता है। लेकिन ये कार्बोहाइड्रेट कॉम्प्लेक्स होता है, मतलब इसको शरीर धीरे धीरे पचाता है, तो उससे क्या होता है कि शरीर के अंदर जो ग्लूकोज है वो धीरे धीरे आती है, इसलिए ये कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट की वजह से ये डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए अच्छा रहेगा। धीरे धीरे शुगर आएगी और ये कार्बोहाइड्रेट से ही ताकत मिलती है। अब जो दूसरा इसका पोर्शन होता है, एक होता है जो ज़्यादा मेजर पोर्शन है वो फाइबर का है, जो लगभग दस से बारह ग्राम पर हंड्रेड ग्राम के आसपास है। इतनी मात्रा में फाइबर होने की वजह से इसके बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। एक तो फाइबर की वजह से जो आंत है उसकी हेल्थ ठीक रहती है, आंत के अंदर के जो बैक्टीरिया है उनको खाना मिलता है और स्टूल का बल किसी से बनता है। तो अगर किसी को कब्ज वगैरह की दिक्कत हो, गैस की दिक्कत हो, ज्वार को अपने खाने में सम्मिलित कर सकता है। और ये फाइबर की वजह से ही क्या होता है कि जो कोलेस्ट्रॉल है या जो ट्राइग्लिसराइड है, फैट है, जिसको हम लोग चिकनाई या वसा बोलते हैं, वो और जो शुगर है, अगर आपके दूसरे खाने में शक्कर है या फैट चिकनाई है, लेकिन अगर आपने बाजरे के साथ खाया है तो वो धीरे धीरे शरीर के अंदर जाएगी। तो एक तो डायबिटीज़ के व्यक्तियों के लिए ठीक रहेगा कि उनका ग्लूकोज तेज़ी से नहीं स्पाइक करेगा, जैसे पीपी शुगर होता है वो बढ़ जाता है बहुत सारे खाने खाने के बाद, पर इसके साथ वैसा नहीं रहेगा, कंट्रोल करने में मदद मिलेगी और ट्राइग्लिसराइड कोलेस्ट्रॉल को भी ठीक करने में इस फाइबर की वजह से मदद मिलेगी और फाइबर की वजह से पेट और आंत को भी ठीक रखने में सहायता मिलती है। अच्छा, ये फाइबर की वजह से पेट भी भरा भरा महसूस होता है, आपको भूख भी कम लगेगी, ये भी एक इसका फ़ायदा है। अब इसमें प्रोटीन की बात करें, जो ज्वार होता है उसके अंदर प्रोटीन लगभग हंड्रेड ग्राम में 11 ग्राम के आसपास होती है। तो प्रोटीन भी इससे एक ठीक मात्रा में मिल जाती है। तो एक प्रोटीन का भी एक सोर्स हो गया। फैट की बात करें तो फैट इसमें कम होता है, जो कि एक अच्छी बात है। मतलब तीन ग्राम के आसपास फैट होता है टोटल जो हंड्रेड ग्राम में देखा जाए तो। ऐसे व्यक्ति जिनका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है, ट्राइग्लिसराइड बढ़ा रहता है, हार्ट की बीमारी से पीड़ित हैं, जिनके अंदर स्टंट डला हुआ है या लकवा वगैरह मार गया है, मोटापा ज़्यादा है, तो चूँकि फैट इसके अंदर कम है तो उन व्यक्तियों के लिए ये ज्वार अच्छा खाना रहेगा। तो ये इसकी न्यूट्रिशनल कंपोजिशन हो गया। और इसमें विटामिन मिनरल्स भी कई तरह के होते हैं और काफ़ी सारे होते हैं, इसीलिए तो सुपर फूड बोला जाता है कि इसके अंदर कॉम्प्लेक्स कार्ब है, फैट कम है, प्रोटीन भी है और जो मिनरल्स हैं, विटामिन्स हैं, वो काफ़ी तरह के हैं। विटामिन्स की बात करें तो इसमें बी ग्रुप के vitamin B one, B two, B three, B five, इसके अलावा बायोटिन और फोलिक एसिड, ये थोड़ी थोड़ी मात्रा में होते हैं जो कि शरीर में ताकत के लिए ज़रूरी है और भी अलग अलग कामों में यूज होते हैं। और विटामिन ई भी होता है। तो ये विटामिन हो गया। और मिनरल्स, मिनरल्स में कैल्शियम जो सबसे ज़रूरी है हड्डियों के सही रहने के लिए, जॉइंट्स के लिए आपके, तो कैल्शियम है हंड्रेड ग्राम में अराउंड ट्वेंटी सेवन मिलीग्राम के आसपास होता है। और जो इसमें आयरन है वो फोर मिलीग्राम के आसपास होता है। तो आयरन से खून बनाने में मदद मिलती है, स्पेशली अगर आयरन की कमी से खून कम हो रहा है तो ठीक रहेगा। और बाकी भी न्यूट्रिएंट में बात करें तो एक होता है फास्फोरस, तो फास्फोरस और कैल्शियम मिलके हड्डियों के लिए ठीक रहेगा, जॉइंट्स के लिए ठीक रहेगा, दांतों के लिए ठीक रहेगा, मसल्स के लिए ठीक रहेगा। और आयरन हो गया, इसके अलावा इसमें मैंगनीज है, कॉपर है, जिंक है, क्रोमियम है, इस तरह के भी ट्रेस एलिमेंट थोड़ी थोड़ी मात्रा में होते हैं। तो ये कहने का मतलब है कि ज्वार एक काफ़ी अच्छा खाना हो गया। अब इसमें इम्पोर्टेंट बात पहले मैं आपको बताऊं कि ज्वार थोड़ा ढूंढने में दिक्कत होगी मार्केट में, तो ऑनलाइन इसको मंगा सकते हैं। जो सबसे ज़रूरी बात है कि खाने का तरीका, ऐसा नहीं है कि आप ज्वार तो खा रहे हो लेकिन उसमें बहुत सारा तेल डाल रहे हो या बहुत उसमें घी डाल रहे हो, बटर डाल रहे हो या शक्कर डाल रहे हो, कुछ ऐसी डिश बना रहे हो जिसमें मैदा भी डाल दिया ज्वार के साथ, तो फिर इसका जो न्यूट्रिशन है ना उसका फ़ायदा नहीं मिलेगा, फिर वो भी एक बेकार खाने में ही सम्मिलित हो जाएगा। तो कहने का मतलब इसको हमें सिंपल खाना रखना है। ज्वार के आटा भी यूज कर सकते हैं, उसकी रोटी बना सकते हैं या दलिए के रूप में खा सकते हैं, डोसा भी लोग बनाते हैं, इडली भी बनाते हैं, खिचड़ी भी बनाते हैं। इस तरह के सिंपल रूप में इसको खाना है तभी फ़ायदा मिलेगा। और आपको हो सकता है ढूंढने में दिक्कत जाए तो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं इसको, इंडिया में मिल जाता है आसानी से। तो कहने का मतलब है कि एक अच्छा खाना है। कैलोरी इसमें हंड्रेड ग्राम में तीन सौ पैंतालीस कैलोरी के आसपास होती है, तो कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती। तो जैसा हमने देखा कि इसके मेन जो फ़ायदे हैं, एक तो एनर्जी डेंस फूड है, न्यूट्रिशन इसमें काफ़ी सारे हैं, हड्डियों के लिए, खून बढ़ाने के लिए, कब्ज के लिए, अगर बीपी बढ़ा हो, शुगर के पेशेंट है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ, उन सारे व्यक्तियों के लिए ठीक रहेगा। और एक इसमें क्या होता है, प्लांट ओरिजिन के जितने भी खाने होते हैं सब में कोई ना कोई एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो इसमें भी फाइटो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, फिनोलिक कंपाउंड होते हैं जो एंटीऑक्सीडेंट जैसा काम करते हैं। तो वो स्किन के लिए अच्छा रहेगा, मतलब शरीर में एजिंग को घटाते हैं, जो फ्री रेडिकल इंजरी होती है उससे बचाते हैं। तो स्किन ठीक रहेगी, बालों के लिए ठीक रहेगा। इसके अलावा लीवर के अंदर क्रोनिक बीमारियां हैं, किडनी के अंदर क्रोनिक बीमारी है, या हार्ट के अंदर कोई क्रोनिक बीमारी जो धीरे धीरे होती है, आर्थराइटिस वगैरह, घुटने के अंदर इन्फ्लेमेशन होना, रीढ़ की हड्डी में, तो ऐसे बीमारियों से बचाने में ये फाइटो न्यूट्रिएंट्स हेल्पफुल होते हैं। तो ज्वार अगर मिल जाए तो आप इसको खाने में सम्मिलित करें। ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखें कि अपने अनाज से इसको रिप्लेस करना है। ऐसा नहीं कि गेहूं और चावल दालें खा रहे हैं और साथ में इसको एक्स्ट्रा खाने लगे। आपका जो गेहूं चावल वाला पोर्शन है वो इस ज्वार से रिप्लेस होगा तो सही से फ़ायदा आएगा। तो आप सुबह, दोपहर, शाम कभी भी इसको रिप्लेस कर सकते हो। सौ ग्राम तक खाएं, ठीक रहेगा, फाइबर वगैरह सही रहेगा। तो इस तरीके से इसका न्यूट्रिशनल बेनिफिट रहता है। तो ये ज्वार क्या है, उसके अंदर क्या होता है और किस तरह के व्यक्ति ले सकते हैं, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मैंने दे दी है। उम्मीद है वीडियो ये इसको जानने समझने के लिए आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you.